मैं Madhu Chaudhary, associate professor in government Lohia college Churu. आज हम applied entomology में इंसेक्ट attractants पर चर्चा करेंगे। इंसेक्ट attractants ऐसे केमिकल्स हैं जो अपने स्रोत की तरफ आकर्षित करते हैं इंसेक्ट्स को, और ये इंसेक्ट्स के गस्टाटरी यानी टेस्ट और ऑल्फैक्टरी यानी स्मेल रिसेप्टर्स को प्रभावित करते हैं। Chemicals that cause insects to make oriented movements toward their source are called insect attractants. Type of attractants: pheromones, natural food lures, oviposition lures और poison baits. Pheromones. A pheromone is a chemical or a mixture of chemicals released by an insect into the environment and induce response in the individuals of the same species. Pheromones रसायन और रसायनों का मिक्सचर जो किसी एक पर्टिकुलर स्पीसीज के इंसेक्ट्स के द्वारा या जीवों द्वारा जब एनवायरनमेंट में रिलीज किए जाते हैं तो उसी स्पीसीज के दूसरे इंडिविजुअल्स उससे प्रभावित होते हैं और उद्दीपित होते हैं वो, और फिर वो उस पर्टिकुलर स्पीसीज के जो दूसरे इंसेक्ट्स जो प्रभावित हुए हैं वो अलग-अलग तरह से रिएक्ट करते हैं। जैसे जनरली हम सेक्स फिरोमोन्स के बारे में बात करते हैं, जब एक, अ, पर्टिकुलर सेक्स के द्वारा जब ये एनवायरनमेंट में रिलीज किए जाते हैं तो उसी स्पीसीज के अपोजिट सेक्स के द्वारा रिस्पॉन्ड किया जाता है इसके लिए। इसके अलावा अलार्म फिरोमोन्स भी होते हैं, ट्रेल फिरोमोन्स भी होते हैं। तो जब सेक्स फिरोमोन्स के अलावा भी जब किसी अलग-अलग कार्य के लिए, जैसे कि कभी-कभी अलार्म के लिए जब एक ही स्पीसीज के कुछ इंडिविजुअल्स के द्वारा जब ये एनवायरनमेंट में रिलीज किए जाते हैं तो उसी स्पीसीज के दूसरे इंडिविजुअल्स को अलार्म किया जाता है, सचेत किया जाता है किसी खतरे के प्रति। इसके अलावा कभी-कभी उन्हें, अ, कॉलोनाइजेशन के लिए, ग्रुपिंग के लिए भी, अ, इसके लिए स्टिमुलेट किया जाता है कुछ रसायनों के द्वारा, वो भी फिरोमोन्स ही होते हैं। तो अलग-अलग तरह के फिरोमोन्स, अ, अलग-अलग तरह से प्रतिक्रिया उनके प्रति होती है, लेकिन एक ही इंडिविजुअल, एक ही स्पीसीज के इंडिविजुअल के द्वारा जब ये एनवायरनमेंट में रिलीज किए जाते हैं तो उसी स्पीसीज के जो दूसरे इंडिविजुअल्स हैं उनको ये प्रभावित करते हैं।
Natural food lures, these are chemical presented, uh, sorry, present in plant and animal hosts that attract insects for feeding. They stimulate olfactory receptors. तो ये ऐसे रसायन हैं जो होस्ट प्लांट या एनिमल्स में उपस्थित होते हैं और ये उस होस्ट पर फीडिंग के लिए संबंधित इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करते हैं। ये इंसेक्ट के ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट करते हैं कई प्रकार से, जैसे कि a floral scent in case of the nectar feeding insects, essential oils for the phytophagous insects, decomposing products for the scavengers, and carbon dioxide, lactic acid and water for the blood sucking insects. ये कुछ फूड ल्यूर के लिस्ट हैं यहाँ। सम ऑफ द नेचुरल या कहें botanical and synthetic products effective as practical food lures are given in table. तो नेचुरल इंसेक्ट फूड ल्यूर्स जो कुछ नाम यहाँ है, यहाँ हम देख रहे हैं इंसेक्ट्स जिनके लिए फूड ल्यूर काम में लिए जाएंगे और ये नेचुरल ल्यूर्स हैं। फर्स्ट पेस्ट ऑफ क्रूसीफेरा, इसके लिए ल्यूर है आइसोथायोसाइनेट जो हमें मिलता है क्रूसीफेरी सीड्स से। अनियन फ्लाई हाइलेमिया एंटिक्वा, इसको ल्यूर मिलता है propyl mercaptan from onion. Carrot fly phenyl propanoid from Umbelliferae. Then fourth number Lepidoptera, phenyl acetaldehyde from flowers of Oryza sericophora. Bark beetle, terpenes from bark in combination with pheromones. Housefly Musca, Musca nebula, इसके लिए शुगर और molasses. Some synthetic insect food lures, insects and lure, oriental fruit fly, methyl cogenol, melon fruit fly, quick lure और पी मेथॉक्सी फेनेथाइल कीटोन।
Mediterranean fruit fly, trimedlure, Japanese beetle, geraniol, eugenol और phenethyl, coconut rhinoceros beetle, propionate ethyl three isobutyl one two two dimethyl cyclopropane carboxylate, yellow jacket wasp, heptyl butyratal. Oviposition lures, these are natural chemicals that governs the selection of suitable site for oviposition by the adult females. For example, P-methyl acetophenone attracts rice stem borer to oviposit and extracts of corn do so for the corn worm, Heliothis armigera. Surface impregnated with these substances will attract the above insect to oviposit on them, no matter if they are only a piece of wood or a twin. तो ये ज़रूरी नहीं है कि उसका एक्सट्रैक्ट कोई लिक्विड हो, वहाँ एक वुड और एक जो छोटी टुकड़ा उसका हम रख सकते हैं, वो अट्रैक्ट करता है, जिसमें जो कॉर्न वर्म है हेलियोथिस आर्मिजेरा, ये अट्रैक्ट होता है जो कॉर्न है उसमें जो रसायन पाए जाते हैं उनसे, और वो पर्टिकुलर इंसेक्ट वहाँ ओविपोजिशन के लिए अट्रैक्ट होता है। तो हम गलत साइट पर जब ओविपोजिशन होता है तो उससे एमर्ज हुए जो लार्वा हैं उन्हें प्रॉपर फीडिंग जब नहीं मिलेगी, प्रॉपर फूड जब नहीं मिलेगा तो वो नष्ट हो जाएंगे। तो इस तरह से जो ओविपोजिशन लूर्स हैं उनको यूज़ करके भी हम, अ, जो इंसेक्ट्स हैं उनको प्रभावित कर सकते हैं। गलत जगह उनका ओविपोजिशन होता है, फिर एग लेइंग वो प्रॉपर उनकी जो प्लेस है, जो सरफेस है, जहाँ उनके जो एमर्ज स्टेजेस हैं लाइफ साइकिल के, उनके डेवलपमेंट के, वो प्रॉपर जगह नहीं होते।
Poison baits. Poison baits are a mixture of food lure and insecticides. तो वहाँ पर फूड ल्यूर और इंसेक्टिसाइड्स को एक साथ यूज़ किया जाता है, जिससे कि अट्रैक्ट भी किया जा सके इंसेक्ट्स को और फिर साथ में ही उन्हें नष्ट भी किया जा सके। The effort is made to make the bait more attractive to insects than their natural foods and also a smaller quantity should be able to attract, attract the large number of insects. मतलब छोटा, कम से कम, बहुत ही माइन्यूट इनकी जो क्वांटिटी होती है वो बहुत सारे इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करने में सक्षम होती है। Baits are used when for some reasons spraying और dusting for of insecticide is not practicable. जब स्प्रेइंग और डस्टिंग को हम प्रैक्टिकली यूज़ में नहीं ले सकते, उस स्थिति में बैट्स को यूज़ किया जाता है। For instance, when insects live hidden under the soil, inside the fruits and vegetables, और for household insects like ants, cockroaches, houseflies. Some bait formulations for different kind, kind of insects are being given below. इसमें जो इंजरस मॉलसेज हैं वो भी शामिल हैं। अब ये अलग-अलग तरह के जो पॉइजन बैट्स हैं वो अलग-अलग तरह के जो इंसेक्ट्स हैं उनके लिए, जो पेस्ट के लिए जो हम यूज़ करते हैं। Then first for biting insects, grasshopper, crickets, caterpillars, moistened bran base plus molasses plus insecticide. Insecticide इसमें हम यूज़ करेंगे arsenate, Paris green, sodium fluosilicate और डीडीटी यूज़ किया जा सकता है। Dry bait could also be used for scattering a thin layer of the above mixture in fields. For grasshopper, the bait should be distributed in the morning hours when the hoppers begin their feeding and for the nocturnal insects in the evening. तो अलग-अलग टाइम पर फीडिंग का क्या टाइम है इंसेक्ट्स का, उसके अकॉर्डिंग हम यूज़ कर सकते हैं फील्ड में इस तरह के बेड्स को।
For sucking insects and fruit flies, for sucking insects like moths and butterflies, इनके लिए हम यूज़ करते हैं sugar solution plus insecticides. For fruit flies, oriental, melon and Mediterranean जो फ्लाइज हैं, इनके लिए हम यूज़ करते हैं ट्राइम्ड ल्यूर और क्विक ल्यूर मिक्सचर है मिथाइल यूगेनॉल, और इन सबको तीनों को हम यूज़ करके, अ, जो उसका पॉइजन बैट है उसके रूप में हम उसको यूज़ कर सकते हैं। वाइट और येलो फास्फोरस उसको हम यूज़ करते हैं स्वीट सिरप के साथ, ये भी एक पॉइजन बैट है। इनको हम पैलेट और ग्रेन्यूल्स के रूप में यूज़ कर सकते हैं कॉकरोचेस के लिए। फास्फोरस क्योंकि हाईली पॉइजनस और इन्फ्लेमेबल होता है तो हमें इसको, अ, काफ़ी केयरफुली हैंडल करना, करने की ज़रूरत होती है। और बेगॉन एक दूसरा कमर्शियल पॉइजन होता है जो पॉइजन बैट के रूप में यूज़ किया जा सकता है कॉकरोचेस के लिए। For sweet loving ants and for meat loving ants, for sweet loving ants thallous sulphate T L two S O four plus sugar plus honey plus glycerine plus water. Thallous sulphate is deadly poisonous and should be used with care and kept away from the reach of children and pets. For meat loving ants, thallous sulphate plus peanut butter, इसका मिक्सचर हम यूज़ कर सकते हैं। For subterranean insect and for garden snails and slugs. For subterranean insects, fresh vegetable pieces or germinating seeds plus insecticide should be planted 3 feet deep. Or for garden snails and slugs, 2 to 3% metaldehyde act as a poison bait. Uses of attractants.
Insect attractants can be used in three ways for the control of insect pests. First, in sampling or monitoring insect pest population to assess the extent, uh, extent of infestation and decide the measure of control to be adopted. कि हमें क्या कितना यहाँ पर इन्फेस्टेशन हुआ है फील्ड जो भी फील्ड है जो एरिया है और आ, क्या पॉपुलेशन है पेस्ट का उसको मेज़र करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं attractants का। In luring pests to insecticide coated traps or poison baits and in distracting insects from normal mating, aggregation, feeding or oviposition. If the female insects are lured to oviposit on a wrong host plant, the emerging larva would starve to death. Advantages. Attractants do not kill the insects and therefore do not disrupt the ecosystem or food chain. Second, they are specific for some insects and so do not affect the non-targets. Third, they can be used to mass trap the insects to be subsequently killed by insecticides. Since they are not long lasting, they do not cause environmental pollution and they can be employed to misguide the insect to wrong host plants, wrong mating partners or wrong oviposition sites, whereby their number will go down by starvation or by producing unfertilized eggs. Disadvantages. Insects can always find untreated hosts, so their number may not be affected and the attractants can't be relied as a sole control measure, can only be used in integrated control program, क्योंकि ये कई तरह से सिर्फ इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करता है। इंसेक्ट्स को नष्ट करने के लिए हमें अगर हम पॉइजन बैट्स यूज़ करते हैं तो उसमें हमें इंसेक्टिसाइड यूज़ करने पड़ते हैं। तो इनके द्वारा इंसेक्ट्स को इकट्ठा तो किया जा सकता है, लेकिन उन्हें नष्ट करने के लिए हमें दूसरे जो मेथड्स हैं कंट्रोल करने के लिए इंसेक्ट्स को, दूसरे जो मेजर्स हैं उनको यूज़ करना पड़ता है। और क्योंकि इनसे बहुत ही बेहतर तरीके से इंसेक्ट्स को एक जगह इकट्ठा किया जा सकता है तो ये एक बहुत ही अच्छा तरीका हो सकता है आईपीएम में जब हम दूसरे कंट्रोल मेजर्स के साथ इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह हमने देखा कि हम attractants का यूज़ किस प्रकार से कर सकते हैं पेस्ट कंट्रोल के लिए। Thank you.